यज्ञे तपसी दाने च स्थितिः सविति चोच्यते, कर्म चैव तदर्थीयम सदित्येवाभिधीयते। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के सत्रहवें अध्याय का सत्ताईसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, यज्ञे तपसी दाने च, अर्थात यज्ञ, तप और दान में, स्थिति सदिति चोच्यते, अर्थात स्थिति इस सद की ही कहते हैं। कर्म चैव तदर्थीयम, अर्थात और कर्म की भी तत् के लिए सदित्येवाभिधीयते, अर्थात सद का ऐसे ही विवरण करते हैं। तो पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने समझाया था कि सत जो है वह सद्भाव और साधु भाव से जुड़ा है, और सत जो होता है वह सभी कर्मों को शुभ बनाता है, अर्थात वह जिससे भी जुड़ता है उसको ही वह शुद्ध और शुभ बना देता है। अब यहाँ श्री कृष्ण उल्लेख करते हैं कि तत् के लिए यज्ञ, तप, तपस्या या दान और क्रिया जो है जब वह किया जाता है तो उसमें सद की स्थिति होती है। तो यदि हम ये जान लेते हैं कि सत जो है वह अच्छाई में और सद्भाव में जुड़ा हुआ है, और यदि हम ये जान लेते हैं कि तत् जो है जब उसके लिए यज्ञ किया जाता है, तपस्या की जाती है या दान या क्रिया की जाती है तो उसमें सत स्थित होता है, तो इससे हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जो भी कोई कार्य ऐसा होता है जो कि तत् के लिए किया जाता है, वह कार्य स्वयं ही शुभ हो जाता है और वह अच्छा कार्य होता है, वह सद्भाव से भरा हुआ कार्य होता है। तो ये जो आ, हम समझ लेते हैं जब इस बात को, तो उससे हम सत्व गुण को समझ पाते हैं फिर कि देखिए सत्व जो है उसमें सत है, और सत्व जो गुण होता है उसको हम अच्छाई से ही जोड़ते हैं कि सत्व गुण जो है वह अच्छाई लेकर के आता है। तो यहाँ पर हम सत्व अर्थात जिसमें सत है उससे ये समझ पाते हैं कि सत जो है वह मंगलमयी और शुभ है, और वह वो कार्य है जो कि तत् के लिए किया जाता है। और तत् को हम समझे थे कि वह कौन है, वह ओम है। तो जैसे हम श्लोक तेईस में ये समझे थे कि जो ज्ञानी होते हैं वह ओम तत्सत मंत्र के द्वारा ब्रह्म की प्राप्ति करते हैं, तीन विधियों के द्वारा, जो कि है क्या, ओम, तत् और सत। तो यहाँ पे ओम क्या है, ओम हमने समझा था कि ओम दिव्य ध्वनि है, ये वह कंपन है जिस पर जो है ये संपूर्ण सृष्टि जो है वह आधारित है। अस्तित्व जो है वह अस्तित्व में आता ही है क्योंकि वह ओम के कंपन के द्वारा स्फुरित होता है। तो इस संसार में जो भी क्रियाएं चल रही हैं वह सभी क्रियाएं जो हैं उनके पीछे वास्तव में ओम की ही ध्वनि है। ये जो ओम है वह ही सभी का स्रोत है और ये ओम जो है यह ही वो तत्व है। और जब ओम के लिए कोई कार्य किया जाता है, तत् अर्थात वह, वह ओम, ओम के लिए जब कोई कार्य किया जाता है तो वह कार्य जो है वो कौन सा कार्य होगा? वो वह ही कार्य होगा जो कि स्वयं के लिए नहीं किया जा रहा है, वह उस दिव्य शक्ति के लिए किया जा रहा है जो कि संपूर्ण अस्तित्व का आधार है, अर्थात जो कि ईश्वर है। तो जब हम अपने सभी कार्यों को ईश्वर को समर्पित करते हैं, जब हम उसे उस दिव्य शक्ति के लिए करते हैं जो कि संपूर्ण सृष्टि को चला रही है, तो तब हमारे जो कार्य होते हैं वह स्वतः शुभ हो जाते हैं और वह कार्य अच्छे और सद्भाव में होते हैं। तो हमको यही बात समझनी है कि यदि हम अपने कार्यों को इस प्रकार से करेंगे कि वह उस दिव्य शक्ति के लिए किए जा रहे हैं जो कि संपूर्ण सृष्टि को चला रही है, तो हमारे कार्य शुभ होंगे, मंगलमयी होंगे और वह ऐसे कार्य होंगे जो कि वास्तव में कुछ कर रहे हैं, उनका कुछ प्रभाव है। और यदि हम अपने कार्यों को केवल अपने अहंकार के लिए करते हैं और केवल स्वार्थ से करते हैं तो वह सारे कार्य वास्तव में व्यर्थ ही हैं, क्योंकि वह जो कार्य हैं वह अशुभ हैं, वह असत हो जाते हैं। तो जो कार्य जो है वह तत् के लिए किया जाता है, ओम के लिए किया जाता है, ईश्वर के लिए किया जाता है, वह उस शक्ति के लिए किया जाता है जो कि इस संपूर्ण सृष्टि को चला रही है, तो वह कार्य सत्कार्य हो जाता है, वह सत से जुड़ा होता है। और जो कार्य जो है वह केवल अपने लिए किया जाता है, अपने अहंकार के लिए किया जाता है, अपनी तुष्टि के लिए किया जाता है, वह जो कार्य होता है वह असत कार्य हो जाता है और वह हमारे लिए शुभ नहीं होता है, वह अशुभ ही होता है। तो जो ज्ञानी होते हैं वह इस बात को समझते हैं और इस प्रकार से जो मंत्र है ओम तत्सत, उसके मूल अर्थ को समझ करके अपने सभी कार्यों को ओम के लिए करते हैं, उस दिव्य शक्ति के लिए करते हैं जो कि संपूर्ण सृष्टि को चला रही है। जबकि जो मूर्ख होते हैं वह केवल स्वार्थी कार्य करके स्वयं को इस संसार में और अधिक और अधिक फंसाते चले जाते हैं, अपने कर्मों के बंधन में फंसते चले जाते हैं। तो यही संदेश इस श्लोक का था। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।